Hello everyone, welcome to study by Sandeep Rohila. Friends, आज की इस वीडियो में एक बार फिर से आप सबका हार्दिक स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आपकी IBPS RRB के आज जो आपका पिछली वीडियो में हमने बात की थी, शॉर्ट नोटिस रिलीज़ किया गया था, लेकिन आज आपका ibps की तरफ से notification रिलीज़ किया गया है, फुल notification. तो इसके अंदर आपकी टोटल पोस्ट सभी कैटेगरी की बताई गई हैं। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहिएगा और वीडियो को ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा। एंड जो भी कैंडिडेट हमारे चैनल पर न्यू विजिट करता है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा चैनल को। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, जैसा कि हमने पिछली वीडियो में बात की थी कि आपके IBPS RRB के अंदर वैकेंसी रिलीज़ की गई है Office Assistant एंड ऑफिसर्स की। तो टेन थाउजेंड प्लस वैकेंसी की हमने बात की थी उस टाइम पर, तो शॉर्ट नोटिस रिलीज़ किया गया था उस टाइम पर। अब ibps की तरफ से टोटल पोस्ट रिलीज़ की गई है आपकी इक्यासी सौ प्लस, यानी कि एट थाउजेंड प्लस आपकी यहाँ पर वैकेंसी रिलीज़ हुई है ibps के अंदर। तो किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसी हैं वो देख लेते हैं। तो बाकी आपका जो फीस थी वो जनरल ओबीसी डब्ल्यू एस के लिए वही रहेगी eight fifty, S C S T P W D के लिए वन सेवेंटी फाइव और पेमेंट आपको ऑनलाइन पे करनी होगी। तो सात जून से आपके फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुके हैं, सत्ताईस जून आपकी लास्ट डेट रहेगी। Office assistant officer scale one prelims exam date सात, तेरह, चौदह, बीस, इक्कीस अगस्त रहने वाली है। Office assistant मेन के लिए आपकी एक अक्टूबर को एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा। Officer scale one mains exam चौबीस सितंबर को होगा। Officer scale two three single examination होगा आपका चौबीस सितंबर को। तो ये हमने पिछली वीडियो में बात की थी आपकी। तो आगे देखिए, आपकी एज लिमिट आपकी वही रहेगी अठारह से तीस। तो पोस्ट वाइज आपकी वैकेंसी देख लेते हैं। आपकी Office Assistant के लिए चौरासी सौ सॉरी चौवालीस सौ तिरासी पोस्ट ग्रेजुएट पास कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। Officer Scale 1 के लिए छब्बीस सौ छहत्तर पोस्ट हैं, ग्रेजुएट कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। General banking officer manager scale two के लिए सात सौ पैंसठ पोस्ट रिलीज़ की गई हैं। Graduate with fifty percent marks plus two year का आपके, आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए तो कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आईटी Officer Scale 2 के लिए सत्तावन पोस्ट रखी गई हैं। Bachelor degree in E C E C S I T with fifty percent minimum marks and एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके पास, तो अप्लाई कर सकते हैं। ऐसे ही सी Officer Scale 2 के लिए उन्नीस पोस्ट हैं, लॉ Officer Scale 2 के लिए अठारह पोस्ट हैं, ट्रेजरी मैनेजर स्केल 2 के लिए दस पोस्ट रखी गई हैं, मार्केटिंग Officer Scale 2 के लिए छः पोस्ट रखी गई हैं।
एग्रीकल्चर ऑफिसर के लिए बारह, officer scale third senior manager के लिए आपकी एट्टी पोस्ट यहाँ पर रखी गई है। तो फ्रेंड्स, ये टोटल जो आपकी क्वालिफिकेशन के हिसाब से पोस्ट रखी गई थी, तो ये आपका एग्ज़ाम पैटर्न है जो मैंने पिछली वीडियो में भी कवर किया है, तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में। तो फ्रेंड्स, ये इन्फॉर्मेशन थी जो सबसे शेयर करनी थी। आई होप वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।